सबसे पहले हर्षवर्धन जी बिहार की बात कर लेते हैं, रुपौली सीट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर bima bharti तीसरे नंबर पर खिसक जाती हैं। एक निर्दलीय जो हैं, जो राजपूत समाज पे आते हैं, वो वहां पर अपनी जीत दर्ज कर लेते हैं। तो क्या बीजेपी का वोट बैंक jdu के साथ नहीं गया? क्या पिछड़ों ने साथ नहीं दिया?
देखिए, बड़ा रोचक है ये, और मुझे लगता है कि एक बात ये ज़रूर दिखाता है कि नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री की कुर्सी को नमस्ते करना चाहिए, राजनीति से थोड़ा अब उनको दूरी बनानी चाहिए या कुछ और भूमिका वो तलाशें। ये उनके जो लोग हैं सुनेंगे तो उनको बड़ी नाराजगी होगी कि हमारा नेता तो किसी व्यवस्था में नहीं।
पर ऐसा क्यों कह रहे हैं आप?
मैं बता रहा हूँ, उपचुनाव वो भी एक ऐसी सीट जिस पर लगातार जनता दल यूनाइटेड जीतती रही और उसमें एक निर्दलीय आकर जीत जाए।
हाँ। हम्म,
आप इसको समझिए, अगर ये सारे राज्य का चुनाव हो रहा होता तो कुछ निर्दलीय कहीं जीत जाते, कुछ होता है, लेकिन एक विधानसभा चुनाव, और ये लोकसभा नहीं विधानसभा चुनाव है, जहां पर आपके कास्ट कॉम्बिनेशन ले लीजिए, आपका पुराना प्रत्याशी, अब ठीक है वही bima bharti चली गई राष्ट्रीय जनता दल में, और bima bharti कंसिस्टेंट है, बढ़िया थर्ड पोजीशन पे रहती हैं, वो लोकसभा में भी रही, यहां भी रही।
हम्म, हम्म,
राज्य की राजनीति के लिहाज से आप देखिए, अब आप उसको देखें, लालू जी की प्रतिष्ठा तो लालू जी की प्रतिष्ठा तो बहुत नीचे चली गई, bima bharti को न लोकसभा जिता पाए न विधानसभा जिता पाए, तो दोनों विनर नहीं है।
ना विधानसभा जिता पाए, हम्म, हम्म,
विनर कौन है? खतरनाक है संकेत वो। शंकर सिंह भी, शंकर सिंह ही नाम है, शंकर सिंह भी ये बाहुबली बताए जाते हैं, इनकी भी बड़ी बड़ी जो है, बिल्कुल ये, और ये लोक जनशक्ति पार्टी के नेता रहे।
जी जी हाँ, bima bharti के पति के साथ इनकी अच्छी खासी अदावत, स्वर्ण वर्सेस पिछड़ा की अदावत चलती थी।
अब जाहिर है कि इसमें तो लोक जनशक्ति हो नहीं सकता था रामविलास पासवान से, क्योंकि अब तो वो एक साथ आ गए। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब बिहार में वो राजनीति कहीं न कहीं सिर उठा रही है या मजबूत हो रही है, जिसको दबाकर ये बीजेपी और नीतीश का कॉम्बो कहता था कि हम सुशासन वाली सरकार लेकर आए। बिहार की इस एक विधानसभा सीट के नतीजे को ऐसे भी देखा जाना चाहिए। निर्दलीय विधायक, बाहुबली विधायक जाति के आधार पर जीत गया, जातियों के बीच में तीन डिवीजन हुआ, तो मुझे लगता है कि ये उस तरफ जा रहा है जो किसी भी नेशनल पार्टी के लिए तो नहीं होता है, नीतीश कुमार की राजनीति के लिए भी बहुत अच्छा नहीं। हालांकि मैं ये मानता हूं कि अब नीतीश कुमार की राजनीति, मतलब जिसको कहें कि अब कहां the end वाला बोर्ड लगा हुआ है नहीं पता है, लेकिन वो हो ही गया है।
लेकिन मिलीजुली सरकार में अभी भी ताकत तो बरकरार रहेगी ना।
ताकत अगर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे रहना है तो ताकत है, लेकिन ताकत तो मैं तब मानता जब वो कुछ उनकी ताकत से हो पाता।
है। चलिए सं
मैं इसीलिए एक विधानसभा की बात कर रहा हूं।
हो पाता।
कानून व्यवस्था के लिहाज से कह लीजिए, पुल गिरने से कह लीजिए, कि जितने जिसको सुशासन शब्द कहते हैं ना, उस पर किस जगह पे टिकते हैं उसके हिसाब से बात करनी चाहिए। ताकत वहां होती है।
लेकिन क्या क्या संजय जी, यहाँ पर उम्मीदवार का चयन करने में भी कुछ नीतीश से गलती हो गई, क्योंकि दोनों ही bima bharti भी और जो उनके उम्मीदवार थे दोनों कलाधर भी, वो गंगोत्रा समाज से आते हैं और वहां पर सबसे ज्यादा वोट बैंक किसी समाज का है।
कलाधर मंडल।
और वोट स्प्लिट हो गया दोनों में।
आ, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, अगर एक ही एक समाज का वोट कहीं ज़्यादा हो किसी एक विधानसभा या लोकसभा में, और अगर दो तीन उम्मीदवार उसी समाज से आ जाएं तो उनका वोट तो बटेगा। मुझे लगता है कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस भी रहा होगा, क्योंकि जिस बात का जिक्र हो रहा था, JDU उस सीट को लगातार तीन बार से चुनाव जीत रही है, तो कई बार ऐसा हो जाता है, कई बार ऐसा सुनने को मिलता है कि हमें हराएगा कौन, हमारी पार्टी को कौन हराएगा उस कंस्टिट्यूएंसी में, तो कभी-कभी ओवर कॉन्फिडेंस भी किल करता है। हो सकता है इसमें उसका भी कुछ योगदान रहा हो।